तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए MPPSC mains 2021-22 का practice set. Sir practice set mains में कैसे? तो देखिए ये स्टेट और फॉरेस्ट दोनों के लिए ये सीरीज चालू की है हमने। यहाँ पर फॉरेस्ट में जैसा कि आपको पता है एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, तो यहाँ पर फॉरेस्ट के एमसीक्यू लिए जाएंगे। साथ ही साथ में हर एक प्रश्न का डिटेल में हम सॉल्यूशन भी देंगे, हर एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में बताएंगे। तो जो आपके mppsc mains का जो स्टेट वाला एग्जाम है वहाँ पर भी आपके अति लघु और लघु प्रश्न यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, जैसे कि आपका ये कहना होगा सर करंट अफेयर तो ज़्यादातर mppsc mains में आती रही हैं, तो मेरे भाई करंट अफेयर से संबंधित प्रश्न जो है वो आपके mppsc mains में देखने को मिलते हैं। जैसे कि आपसे पंख अभियान के बारे में पूछ लिया जाएगा, पंख अभियान के बारे में अति लघु लिखने के लिए आ जाएगा, तो आप क्या लिखेंगे? पंख अभियान की शुरुआत क्या हुई, पंख का फुल फॉर्म क्या है, क्या क्या इसके उद्देश्य है, तो यही सारी जानकारी हम आपको एमसीक्यू प्लस डिटेल डिस्कशन में देने वाले हैं। तो mpgk और करंट अफेयर को मिलाकर के ये वीडियो लेकर के आए हैं हम। फॉरेस्ट और इस स्टेट सर्विस दोनों के लिए है। और आपको ये पता होना चाहिए चाहे वो फॉरेस्ट का एग्जाम हो चाहे वो स्टेट, state mains का एग्जाम हो, दोनों में आपको कम से कम आपका अगर 100% का पेपर है तो 40% आपको mpgk और mp current affairs ही देखने को मिलने वाली है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, एक एक प्रश्न के बारे में डिटेल में आपको जानकारी देते हुए आगे बढ़ेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में हाल ही में गठित गाय कैबिनेट में कितने विभाग शामिल हैं? अब देखिए गाय के ऊपर यहाँ पर लगातार चर्चा होती रहती है, आपको पता है बीजेपी गवर्नमेंट है तो ज़्यादातर गाय के बारे में यहाँ पर नई नई योजनाएं वगैरह निकलती रहती हैं। और आगर मालवा में जो है गाय का संरक्षण केंद्र जो पहला एमपी में ही बनाया गया है पूरे इंडिया में, तो गाय से संबंधित प्रश्न आपसे जरूर पूछा जा सकता है मेंस में। तो ऑप्शन एक है 4, 5, 6 या 7, बताइए कितने विभाग बनाए गए हैं। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं, फिर डिटेल में आपको जानकारी देते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि कुल 6 विभाग बनाए गए हैं जो गाय कैबिनेट बनाया गया है मध्य प्रदेश में। ठीक है, और मध्य प्रदेश एक पहला ऐसा राज्य है जहां पर गाय कैबिनेट की व्यवस्था की गई है, गाय कैबिनेट बनाया गया है। तो ये एक यूनिक तरह से प्रश्न हो गया आपके लिए, इसलिए ये आपके मेंस में पूछे जाने की संभावना है। चलिए गाय कैबिनेट कब चालू हुई पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए अगर हम गाय कैबिनेट की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश गाय कैबिनेट की स्थापना करने वाला पहला राज्य बन गया। तो करंट का प्रश्न यहीं से आपके लिए बन गया। उद्देश्य आपसे अगर अतिलघु में लिखने के लिए आता है तो आप उद्देश्य लिखेंगे कि राज्य में गायों के संरक्षण को बढ़ावा देना, ये इसका उद्देश्य है। 6 विभाग शामिल हैं, पशुपालन, जंगल, पंचायत एवं ग्रामीण विकास, घर, किसान कल्याण विभाग और राजस्व। ये 6 विभाग इसके अंतर्गत आते हैं गाय कैबिनेट के अंतर्गत। ठीक है, चलिए इसकी पहली बैठक गोपाष्टमी के दिन 22 नवंबर 2020 को मध्य प्रदेश के आगर मालवा जिले के गाय अभ्यारण्य में आयोजित की गई थी। आपको पता है पहला जो गौ अभ्यारण्य है वो मध्य प्रदेश के आगर मालवा में ही शुरू किया गया था, तो आगर मालवा में ही इसकी पहली बैठक हुई थी। तो इसको आप अति लघु और लघु में भी लिख सकते हैं, ये आपकी मदद करेगा mppsc mains में। और mppsc जो फॉरेस्ट वाले हैं उनके लिए ये प्रश्न तो बिल्कुल एक तरह से अमृत के समान है, यहाँ पर आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले में ड्राइव इन म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन कहाँ पर किया गया है? ग्वालियर, इंदौर, भोपाल और छिंदवाड़ा। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि भोपाल में, मध्य प्रदेश के भोपाल में ड्राइव इन म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन किया गया है। चलिए आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, ड्राइव इन संगीत समारोह, यह कार्यक्रम का आयोजन 13 से 14 फरवरी 2021 को भोपाल में किया गया। कब? 13 से 14 फरवरी 2021 में को, ठीक है। यह भारत का पहला ड्राइव इन म्यूजिक फेस्टिवल है। जहां पर भी आपको पहला शब्द मिल जाए तो समझ लीजिए आपके एग्जाम के लिए ये स्टार मार्क क्वेश्चन हो जाएगा। क्यों? देखिए, अगर MPPSC forest mains की बात करते हैं तो पिछली बार जब आपके कोरोना के टाइम पर जो कोयला की कमी आ गई थी, है ना, तो उससे संबंधित करंट अफेयर का प्रश्न आपके फॉरेस्ट मेंस में पिछली बार पूछ लिया था, कोयला खदानों से संबंधित, ठीक है। तो करंट अफेयर से ही मिलते जुलते कुछ ना कुछ कनेक्ट करके वो प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे, ये आप ध्यान रखिएगा MPPSC फॉरेस्ट वाले मेन्स वाले, ठीक है। और उन्हीं से संबंधित जो भी योजनाएं होंगी वो आपकी MPPSC के मेन्स में लिखने के लिए आएंगी अति लघु के रूप में, ठीक है। चलिए अब देखिए, पहला म्यूजिक फेस्टिवल यहाँ पर हो गया the great Indian film and literature festival G I F L I F और एमपी टूरिज्म कॉरपोरेशन के द्वारा ये आयोजित किया गया था। इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसकी पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके अपनी नोट्स भी बना सकते हैं, ठीक है। चलिए, कार्यक्रम का उद्देश्य नागरिकों को कोरोना के समय में जोखिम के बिना संगीत का आनंद लेने की अनुमति देना था। कोरोना के टाइम की बात है तो आपके एग्जाम में आ सकता है। दो दिवसीय संगीत समारोह में छह बैंडों ने प्रस्तुति दी थी। तो ये आप अतिलघु में इतना सारा लिख देंगे तो एक अलग इंपैक्ट पड़ेगा सामने चेक करने वाले के ऊपर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो मध्य प्रदेश के किस जिले में चिली फेस्टिवल 2020 का आयोजन किया गया था? खंडवा, छिंदवाड़ा, बैतूल या फिर खरगोन। आइए आंसर देखें। सही आंसर डी, यानी कि खरगोन में चिली फेस्टिवल 2020 का आयोजन किया गया था। कुछ जानकारी देख लीजिए। तो चिली फेस्टिवल 2020 की अगर बात करें तो यह मध्य प्रदेश के खरगोन जिले के पास कसरावद में आयोजित किया गया था। कहाँ पर? कसरावद में, ठीक है, जो कि खरगोन में है। इसका आयोजन सबसे पहले 2020 में किया गया था। यह दो दिवसीय उत्सव है। उद्देश्य क्या है? तो मिर्च के निमाड़ी ब्रांड को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। चिली फेस्टिवल राज्य के व्यापारियों, निवेशकों और निर्यातकों के लिए एक बड़ा व्यापारिक अवसर है। इससे किसानों की आय दोगुनी करने के केंद्र सरकार के लक्ष्य को पूरा करने में मदद मिलती है। तो देखिए, केंद्र सरकार ने लक्ष्य बनाया कि किसानों की आय दोगुनी करनी है, तो किसानों की आय से संबंधित ये प्रश्न है तो आपके एग्जाम में आने के प्रबल चांस हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किसने इक्वेस्ट्रियन चैलेंज शो जंपिंग 2020 का स्वर्ण पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक है तो महत्वपूर्ण है। देखिए, वीडियो को लाइक भी आप कर दीजिएगा साथ ही साथ में, क्योंकि पिछली बार वाली वीडियो जो हमने डाली थी प्रैक्टिस सेट फिजिक्स का एनसीईआरटी, तो उसको आप लोगों ने कम लाइक किया था, इसलिए जो है बहुत अच्छे उस पर व्यूज़ नहीं आ पाए हैं। तो इसको लाइक कर दीजिए, दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिएगा। और जैसा कि हमने आपको कट ऑफ की वीडियो बनाई है जो कि लास्ट में आपको इसी स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगी, अगर उस कट ऑफ के अंदर आप आ रहे हैं तो आप बिल्कुल तैयारियां शुरू कर दीजिए, नहीं तो बाद में आपको फिर पछतावा होगा, क्योंकि फॉरेस्ट में इस बार कम वैकेंसी है एज कंपेयर पिछली बार के, ठीक है ना। और पिछली बार के कंपेयर में स्टेट पीएससी में भी कम वैकेंसी है, तो आपको उतना मैनेज करके चलना है। चलिए, भोलू परमार, राजू भदौरिया, फरहान खान या फिर प्रणय खरे, किसने यहाँ पर इक्वेस्ट्रियन चैलेंजिंग शो जंपिंग 2020 में स्वर्ण पदक जीता है? सही आंसर है डी प्रणय खरे। अक्सर चर्चा में बने रहते हैं, घुड़सवार के खिलाड़ी हैं ये प्रणय खरे। देखिए, तो इक्वेस्ट्रियन चैलेंज शो जंपिंग 2020 यह बेंगलोर में आयोजित किया गया था। यह कार्यक्रम बेंगलोर में इंटरनेशनल राइडिंग स्कूल द्वारा आयोजित किया जाता है। प्रतियोगिता में प्रणय खरे ने स्वर्ण पदक और रजत पदक दोनों इन्होंने ही जीता है, अलग अलग उसमें, ठीक है। उन्होंने 1.30 मीटर ओपन कैटेगरी इवेंट में गोल्ड मेडल जीता और 1.20 मीटर ओपन कैटेगरी इवेंट में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। तो दोनों प्रश्न आपके लिए अति महत्वपूर्ण हैं। डिटेल जो जानकारी दे रहे हैं इसको भी अपने दिमाग में बना करके चलिए, क्योंकि आजकल आपको फॉरेस्ट मेंस में वो लाइन वाले जो प्रश्न आते हैं ना, ऑप्शन ए सही है, बी सही है, दोनों सही है, एक दो तीन तीनों सही है, तो ऐसे करके प्रश्न पूछा जा सकता है। मध्य प्रदेश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान 2020-21 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? माधुरी दीक्षित, अंशिका गुप्ता, विद्या बालन या फिर मनीषा कीर। अब यहाँ पर जल्दबाजी में आप किसी ना किसी एक्ट्रेस का नाम लगा देते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी सही है, अंशिका गुप्ता को यहाँ पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान 2020-21 के लिए ब्रांड एम्बेसडर एमपी का बनाया गया था। देख लीजिए कुछ जानकारी अंशिका गुप्ता के बारे में देखते हैं तो ये मध्य प्रदेश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान 2020-21 की ब्रांड एम्बेसडर बनी है। क्यों इनको बनाया गया है? तो यह एक पंद्रह वर्षीय लड़की है जो मध्य प्रदेश के सीधी जिले की रहने वाली हैं। उन्होंने Khelo India youth national games में 2020 में शूटिंग के 10 मीटर एयर राइफल में रजत पदक जीता है, इसलिए इन्हें मध्य प्रदेश का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते रहते हैं। मध्य प्रदेश में पंख अभियान किससे संबंधित है? दोनों के लिए अति महत्वपूर्ण है, चाहे आप MPPSC forest mains दे रहे हो, चाहे आप एमपी स्टेट पीएससी मेंस दे रहे हो, आप दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। छात्रों के लिए, बच्चों के लिए, विकलांग के लिए या फिर किशोरी बालिकाओं के लिए। किसके लिए मध्य प्रदेश ने पंख अभियान शुरू किया है? तो सही आंसर इसका डी हो जाएगा, किशोर बालिकाओं के लिए मध्य प्रदेश में पंख अभियान की शुरुआत की गई है। अब ये देखिए आपके अतिलघु में लिखने के लिए आएगा पंख अभियान के बारे में। तो पंख अभियान मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 24 जनवरी 2021 को राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर शुरू किया गया। आपको पहली लाइन ये लिखनी है। उसके बाद इसे बेटी पढ़ाओ बेट, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के द्वारा शुरू किया गया था। उद्देश्य क्या है? तो किशोरियों को निम्नलिखित निम्नलिखित उपलब्ध कराना उद्देश्य है। कैसे? पी का अर्थ है प्रोटेक्शन, ए का अर्थ है अवेयरनेस, एन का अर्थ है न्यूट्रिशन, के का अर्थ है नॉलेज और एच का अर्थ है हेल्थ एंड हाइजीन। अब एमपी पुलिस के एक एग्जाम में यही प्रश्न पूछ लिया गया था कि पंख अभियान में एन का अर्थ क्या है, तो इतना डीपली प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है। जब एमपी पुलिस में ऐसा प्रश्न पूछ सकते हैं तो मेरे भाई आप तो MPPSC forest mains का एग्जाम देने जा रहे हैं, तो आपसे यह प्रश्न पूछे जाने की अति संभावनाएं हैं। तो डिटेल में भी पढ़ लीजिएगा आप, आप लिख भी सकते हैं और आप याद भी रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान 2020 से किसे सम्मानित किया गया? कुंवर बेचैन, सियोम अंबर, अशोक चक्रधर या फिर सोमा ठाकुर। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि सियोम अंबर को राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया। कुछ जानकारी देखिए तो कवि प्रदीप सम्मान के बारे में आपको बता देते हैं, क्योंकि सम्मान के बारे में लिखने के लिए आपसे आ सकता है MPPSC mains में। तो देखिए यह सम्मान राज्य सरकार द्वारा वर्ष दो में मंची कविता के क्षेत्र में स्थापित किया गया था। मंची कविता के लिए राष्ट्रीय कवि प्रदीप सम्मान दिया जाता है 2012 में शुरुआत। मध्य प्रदेश के बड़नगर में पैदा हुए एक महान कवि प्रदीप के नाम पर यह दिया जाता है। राष्ट्रीय गोपाल स्वामी नीरज, स्वर्गीय श्री बाल कवि बैरागी, श्री सोम ठाकुर, सुश्री माया गोविंद, श्री सुरेंद्र शर्मा, श्री हरिओम पंवार और श्री अशोक चक्रधर को अब तक इससे सम्मानित किया गया है। इसमें क्या मिलता है तो दो लाख रुपए और प्रमाण पत्र इसमें दिया जाता है। और इस बार किसे मिला है तो 2020 का सियोम अंबर को मिला है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। भोपाल में आयोजित पिकेटिंग कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है, ये भी करंट अफेयर का प्रश्न है, आपके एग्जाम में आ सकता है, लिखने के लिए भी आ सकता है और फॉरेस्ट मेंस में भी आ सकता है। तो पूरी जानकारी आपको देंगे। तो, तो देखिए पिकेटिंग का अर्थ क्या है तो अपशिष्ट प्रबंधन के बारे में जागरूकता प्रदान करना, भोपाल शहर को हरा भरा और स्वच्छ बनाने के लिए, धूम्रपान के दुष्परिणामों के बारे में लोगों को जागरूक करना, लोगों को कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूक करने के लिए। तो क्या होगा इसका आंसर, आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ए यानी कि अपशिष्ट प्रबंधन के बारे में जागरूकता प्रदान करना, ये भोपाल में जो पिकेटिंग कार्यक्रम आयोजित किया गया था उसका ये उद्देश्य है। देखिए कुछ जानकारी। तो पिकेटिंग इवेंट की बात करें तो ये भोपाल में 27 दिसंबर 2020 को आयोजित किया गया था। डेट आपको याद रखना है 27 दिसंबर 2020। उद्देश्य क्या है तो कचरा प्रबंधन के बारे में लोगों को जागरूक करना, पर्यावरण के अनुकूल भारत की अवधारणा को बढ़ाना। इस कार्यक्रम का आयोजन रिलीव इको फाउंडेशन नामक एक स्थानीय संगठन द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? Relieve eco foundation. इसका आयोजन, इस आयोजन में लगभग 20 पेशेवर स्केटर्स, जो स्केटर्स मतलब जो जूते के नीचे वो लगे रहते हैं स्केटिंग वाले जूते, तो स्केटर्स को यहाँ पर बुलाया गया था। इसमें राष्ट्रीय कोच, राष्ट्रीय खिलाड़ी और राज्य के खिलाड़ी शामिल थे। सुबह सात बजे राजा भोज सेतु से होशंगाबाद रोड स्थित कैपिटल मॉल तक इसकी शुरुआत की गई थी। इतनी दूरी तक इनको स्केटिंग करना था, ठीक है। तो कुल मिलाकर आपको डेट याद रखनी है, भोपाल में 27 दिसंबर 2020 को आयोजित किया गया था। पिकेटिंग इवेंट याद रखें, पिकेटिंग इवेंट आपसे लिख करके आएगा, पिकेटिंग इवेंट के बारे में बताइए तो आप पिकेटिंग इवेंट के बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस उद्यान में hot air balloon wild life safari का शुभारंभ किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्टार मार्क कर लीजिएगा, प्रश्न आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान या फिर सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। देखिए ये आपका एक तरह से कह सकते हैं पर्यावरण का प्रश्न बनेगा। मध्य प्रदेश फॉरेस्ट में भी ये प्रश्न पूछा जाएगा और, और लिखने के लिए भी आ सकता है हॉट एयर बैलून के बारे में, ठीक है। कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में ये चालू किया गया? तो इसका सही आंसर बी है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में hot air balloon wild life safari का शुभारंभ किया गया। देखिए कुछ जानकारी। तो मध्य प्रदेश के वन मंत्री विजय शाह ने बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में भारत की पहली hot air balloon wild life safari का शुभारंभ किया। देखिए मैंने कहा था भारत की पहली, जहां पर भी पहला शब्द मिल जाए समझ लीजिए आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। तो भारत की पहली hot air wild life safari कहां पर? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में शुरू की गई। यह सफारी केवल बफर जोन क्षेत्र तक ही सीमित रहेगी, ठीक है। इस सफारी के दौरान पर्यटक ऊंचाई से बाघ, भारतीय सुस्त भालू और तेंदुओं को देख सकते हैं। मध्य प्रदेश पर्यटन के सहयोग से sky world balloon safari Jaipur द्वारा इसको संचालित किया जा रहा है। सफारी 12 जनवरी 2021 से चालू कर दी गई है। सारे पॉइंट आपके लिए अति महत्वपूर्ण हैं। आइए आगे बढ़ते हैं।
नजीरा खान, जिन्हें कोविड नाइन्टीन महिला योद्धा पुरस्कार मिला है, मध्य प्रदेश के किस जिले से संबंधित है नजीरा खान? श्योपुर, मंदसौर, हरदा, डिंडोरी। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि श्योपुर से संबंधित है नजीरा खान। इनके बारे में कुछ जानकारी देख लेते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है। पहले बात करते हैं कोविड नाइन्टीन महिला योद्धा पुरस्कार। ये आपके अति लघु में लिखने के लिए आएगा कि कोविड नाइन्टीन महिला योद्धा पुरस्कार के बारे में लिखिए, अति लघु में लिखने के लिए आ सकता है। तो देखिए आपको क्या लिखना है, यह पुरस्कार इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को राष्ट्रीय महिला आयोग के उनतीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर शुरू किया गया। ठीक है, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने नजीरा खान को यह पुरस्कार प्रदान किया। अब चलिए नजीरा खान के बारे में आपको कुछ बातें बता देते हैं। तो ये श्योपुर जिले के हीरा गांव की निवासी हैं। ठीक है, हीरा गांव में कौन है ये? तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं। कोरोना काल में ड्यूटी पूरी करने पर उसके परिवार के विरोध का सामना, मतलब कोरोना काल में अपनी ड्यूटी करने जा रही थी तो बहुत से परिवारों ने विरोध किया, नहीं हमें इंजेक्शन नहीं लगवाना है, वैक्सीन नहीं लगवानी है, या हमें मतलब, तो इस तरह से इन्होंने बहुत कुछ इन्होंने झेला जो है। ठीक है, लॉकडाउन की घोषणा के समय नजीरा खुद डेंगू का इलाज कर करा रही थी, लेकिन कोरोना संक्रमण के दौरान उन्होंने कई प्रवासी परिवारों को उचित इलाज और सहायता प्रदान की, इसलिए इन्हें यह पुरस्कार दिया गया, कोविड नाइन्टीन महिला योद्धा पुरस्कार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किस जिले को सर्वश्रेष्ठ प्रेरक जिला प्रेरक जिला नदी पुनरुद्धारक पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? बड़वानी, रायसेन, खंडवा, खरगोन। आइए आंसर देखें। सही आंसर है सी, यानी कि खंडवा को जो है सर्वश्रेष्ठ प्रेरक जिला नदी पुनरुद्धारक 2020 से सम्मानित किया गया है। पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो सर्वश्रेष्ठ प्रेरक जिला नदी पुनरुद्धारक पुरस्कार मध्य प्रदेश के खंडवा जिले को दूसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कारों के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रेरक जिला नदी का पुनरुद्धार पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। जल शक्ति मंत्रालय की ओर से जिला पंचायत सीईओ ने यह पुरस्कार दिया है। या खंडवा जिले में कावेरी नदी के नदी जरूर याद रखिएगा, आपसे पूछेंगे कि किस नदी को बचाने के लिए जो है इनको ये पुरस्कार दिया गया, तो कावेरी नदी के पुनरुद्धार के लिए जो है यह जो पुरस्कार जो है वो इस जिले को दिया गया है खंडवा को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के कौन से शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया है? खजुराहो, ग्वालियर, ग्वालियर ओरछा, ओरछा और मंदसौर, मांडू और ग्वालियर। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि ग्वालियर और ओरछा को शामिल किया गया। कुछ जानकारी देख लीजिए। तो यूनेस्को विश्व धरोहर शहर की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर और ओरछा के ऐतिहासिक शहरों को शहरी लैंडस्केप सिटी कार्यक्रम के तहत, कार्यक्रम का नाम याद रखिएगा, शहरी लैंडस्केप सिटी कार्यक्रम के तहत यूनेस्को की विश्व धरोहर की शहरी सूची में शामिल किया गया है। यूनेस्को के अनुसार ग्वालियर और ओरछा दोनों ने धार्मिक और सांस्कृतिक पर्यटन में वृद्धि की है, जिससे शहर के आर्थिक विकास में बहुत योगदान हुआ है। ये तेजी से और अनियंत्रित शहरीकरण और निरंतर पर्यटन के नकारात्मक प्रभावों के साथ किया गया है। तो बहुत यहाँ पर अच्छा प्रश्न ये बन सकता है। साथ ही साथ में मतलब ग्वालियर और ओरछा ने जो टूरिज्म है एमपी का बहुत सहयोग किया है, इसके लिए जो है यूनेस्को विश्व धरोहर शहर की सूची में शामिल किया गया ग्वालियर और ओरछा को।
आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में दूसरा अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय किस स्थान पर स्थापित होने जा रहा है? इंदौर, जबलपुर, सतना, भोपाल। आइए आंसर देखें। तो सही आंसर है डी, यानी कि भोपाल में स्थापित किया जा रहा है अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय। चलिए इसके बारे में जानकारी आपको देते हैं। तो अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय, अजीम प्रेमजी जो आईटी कंपनी विप्रो के अध्यक्ष थे, ठीक है, तो विप्रो के पहली बात अध्यक्ष थे, अपना दूसरा विश्वविद्यालय बेंगलोर के बाद कनसैया भोपाल में खोलने जा रहा है। यानी कि पहला जो विश्वविद्यालय है वो कहाँ पर है? बेंगलोर में है। दूसरा कहाँ पर? कनसैया भोपाल में खुल रहा है, ठीक है। राज्य सरकार ने अजीम प्रेमजी फाउंडेशन को 50 एकड़ जमीन आवंटित की है। पहले इस विद्यालय को रायपुर में खोलने की बात की जा रही, छत्तीसगढ़ में खुलने वाला था, लेकिन अब जो है वो एमपी में खुलेगा, कहाँ पर? भोपाल में, ठीक है। दूसरा अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय है पूरे भारत का। मध्य प्रदेश में सम्मान अभियान में प्रयुक्त शुभंकर क्या है, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। सम्मान अभियान आपको लिखने के लिए भी आ सकता है mppsc mains में और आपके फॉरेस्ट में भी पूछा जाएगा। तो शुभंकर क्या है? गुड्डी, गट्टू, भोलू, रानी। आइए आंसर देखें। सही आंसर है ए, यानी कि गुड्डी इसका शुभंकर रखा गया है। कुछ जानकारी आपको देते हैं सम्मान के बारे में। तो सम्मान अभियान देखिए, आप हेडिंग डालेंगे सम्मान अभियान। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने महिला अपराध के उन्मूलन के समाज महिला अपराध के उन्मूलन में समाज की सक्रिय भागीदारी को सुनिश्चित करने के लिए 11 जनवरी 2021 को राज्य स्तरीय महिला जागरूकता अभियान सम्मान का शुभारंभ किया है। तो पहला आपको याद रखना है, महिलाओं के सम्मान के लिए ये जो है योजना चालू की गई है, ये जो शुभारंभ इसका किया गया अभियान का, ठीक है। उद्देश्य क्या है? तो महिला अपराध के उन्मूलन में समाज की सक्रिय भागीदारी को सुनिश्चित करना इसका उद्देश्य है। महिलाओं और लड़कियों के लिए समाज में सम्मानजनक और अनुकूल वातावरण बनाना इसका उद्देश्य है। अभियान के दो मुख्य नारे हैं। नारे आपसे पूछे जा सकते हैं कि ये नारे कौन से अभियान के हैं, तो असली हीरो और कुछ कहो कुछ करो समा, समझदारी से, ठीक है, कुछ कहो कुछ करो समझदारी से, ये इसका जो है दो यहाँ पर नारे दिए गए नारे आप याद रखिएगा। पूछा जाएगा ये नारे किस अभियान से संबंधित हैं, तो याद रखिएगा सम्मान अभियान से संबंधित है ये दोनों नारे, ठीक है। पंद्रह दिनों तक लंबा अभियान था जो गणतंत्र दिवस पर समाप्त हो गया है, ठीक है। गणतंत्र दिवस को अभी ये समाप्त हो चुका है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में किचन गार्डन या पोषण वाटिका को किस नाम से जाना जाएगा? पोषण आहार, माँ की बगिया, अम्मा की रसोई या फिर रसोई खजाना। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि माँ की बगिया के नाम से जाना जाएगा मध्य प्रदेश में किचन गार्डन को। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो किचन गार्डन की अगर बात करें तो राज्य में सभी पोषण वाटिकाओं या किचन गार्डन का नाम बदल करके माँ की बगिया कर दिया जाएगा। तो किचन गार्डन लिखने के लिए आ सकता है आपके मेंस में, क्योंकि इसका नाम चेंज किया गया है, तो ये आपके फॉरेस्ट में भी पूछा जा सकता है कि माँ की बगिया किसका नाम किया गया है, तो पोषण वाटिका या फिर किचन गार्डन का नाम बदल करके क्या कर दिया है, माँ की बगिया कर दिया गया है, ठीक है। चलिए और जानकारी आपको देते हैं। देखिए, इसे राजधानी के फंदा प्रखंड फंदा प्रखंड सिकंदराबाद सिकंदराबाद गांव की तर्ज पर बदला गया है। प्रदेश के जिले में मनरेगा के अभिसरण के तहत यह मां की बगिया जो है बनाई जाएगी। मनरेगा के द्वारा ये कार्य जो है किया जाएगा। जहां जगह नहीं है वहां ग्राम पंचायत के सहयोग से जमीन की तलाशी कर मां की बगिया यहां पर बनाई जाएगी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।
साथ ही साथ में चैनल को आपको सब्सक्राइब भी कर लेना है, ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेना, क्योंकि आपके पास में लगातार जो है वीडियो पहुंचता रहेगा, ठीक है। और वीडियो को शेयर अपने दोस्तों के पास कर दीजिएगा और लगातार अगर आपका सहयोग रहा तो हम लगातार आपके मेंस एग्जाम के लिए ऐसे ही वीडियो लेकर के आते रहेंगे, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।